दोस्तों, तो क्या आप भी अपने एंड्रॉयड फ़ोन को कीपैड में चलाना चाहते हैं? मतलब उन सेटों का लुक देखना चाहते हैं जो बहुत पहले गुजर चुके नोकिया के, जो बहुत पहले चला करते थे, उनका एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं, कैसा लगता था, क्या फीलिंग आती थी, वह दोबारा एक्सप्लेन करना चाहते हैं। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, मैं बताऊंगा कैसे आपको यूज करने हैं, कैसे कैसे एप्लीकेशंस यूज करने हैं और कैसे उसको चलाना है और बाद में कैसे उसको हटाना भी है। सारा कुछ मिलेगा आज के इस वीडियो में, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। बहुत जल्द देखने वाले हैं हम कैसे एप्लीकेशंस को यूज करना है। चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन, स्क्रीन पर। उस पर चलने से पहले भाई एक ही रिक्वेस्ट रहती है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले क्या करना है, अपने प्ले स्टोर को खोल लेना है। प्ले स्टोर खोलने के बाद सिंपल से आपको यहाँ पर सर्च करना है nokia launcher, ठीक है। बहुत सारे आप ऑप्शन मिल जाएंगे आपको यहाँ पर, कोई सा भी मुझे ये पसंद आया तो मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। देख सकते हैं अभी फुल स्क्रीन पर ऐसा फिल्टर देखने को मिलेगा, ऐसा ही सब कुछ चलेगा। जो भी ऑप्शन दिखेगा उसको अगर क्लिक करेंगे तो वही काम भी करेगा। चलिए यहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर देना, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ आपको पहले नंबर पर ही सिलेक्ट करना है नोकिया 3310 लॉन्चर पर आपको नीला टिक लगा लेना है और बैक कर लेना है। जैसे ही आप डायरेक्ट बैक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, nokia launcher ओके कर देना है, ठीक है, लॉन्चर को ओके, ठीक है। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ से आप डायरेक्टली जैसे ही इसको काटेंगे तो चलिए यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, जैसे भी आ जाएं तो इसको डायरेक्टली काट देना। अब देखिए मेरे पूरे फ़ोन की डिस्प्ले पे नोकिया, नोकिया का कुछ इस प्रकार का फ्रेम आ चुका है। अगर इसको चलाना चाहें, देखिए जैसे डायरेक्टली हम लोग काटते हैं तो जैसे ऐसे सब कुछ वैसे ही चलेगा, लेकिन ओरिजिनल थीम पर हम लोगों को यही दिखेगा, ठीक है। तो इसको जैसे ही हम लोग चलाएंगे तो सब कुछ ऑप्शन वगैरह सब कुछ मिल जाएंगे यहाँ से। और इसकी डिस्प्ले जो छोटी सी डिस्प्ले वही काम करेगी। यूट्यूब को चलाएंगे तो हमारा फिर से पूरा का पूरा यूट्यूब खुल जाएगा। कोई भी एप्लीकेशन चलाएंगे तो वो पूरा खुलेगा। तो दोस्तों टाइम के नीचे एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ येलो में लिख के आया nokia launcher पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर सेट डिफ़ॉल्ट लॉन्चर पर क्लिक करेंगे, पहले नंबर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। और उसके जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है सिस्टम होम स्क्रीन पर क्लिक करेंगे तो हमारा फ़ोन पहले के जैसे हो जाएगा, बिल्कुल कंप्लीट तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।